गुलजार साहब ने बड़ी कमाल की बात लिखी है कि अगर किसी से मोहब्बत बेहिसाब हो जाए तो समझ जाना कि वो किस्मत में नहीं है। नमस्कार, जय हिंद साथियों। Reet एग्जाम 2021 हेतु सामाजिक अध्ययन की नए और पुराने जो पहले से यथावत है उन तमाम टॉपिकों की तमाम यूनिट्स की टॉपिक वाइज जो हम मैराथन सीरीज चला रहे हैं, आज सीरीज संख्या सतहत्तर भारत के भू आकृतिक प्रदेश, उसका तीसरा ये पार्ट है। भू आकृतिक प्रदेश जो है वहीं से प्रश्नों का संकलन किया जा रहा है। तो वीडियो को आप लाइक कर दें, शेयर कर दें और पहली बार देख रहे हैं चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अपना एक दूसरा चैनल भी है आदि की आवाज़ नाम से, जिस पर मोटिवेशनल वीडियो, कविताएं वगैरह डालता रहता हूं मैं, तो उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल है अपना Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। कभी कभार नोटिफिकेशन नहीं मिलता है यहाँ पर वीडियो का, तो वीडियो का लिंक है जो वहाँ पर डाल देता हूँ। कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है तो वो भी वहाँ पर डाल दी जाती है, तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। प्रारंभ करते हैं। पहला सवाल है आज की सीरीज में, भारत का विशाल मैदान, भारत का विशाल मैदान हिमालय पर्वत श्रृंखला के किस तरफ स्थित है? उत्तर, दक्षिण, पूर्व या पश्चिम? उत्तर हो जाएगा ब, दक्षिण में स्थित है। व्याख्या में देखिए आप, इसे हिमालय का उपहार भी कहते हैं और इस मैदान का निर्माण सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र से होने के कारण इसे इन नदियों का मैदान भी कहा जाता है। ब्रह्मपुत्र का मैदान, सिंधु गंगा का मैदान भी कहा जाता है। अगला सवाल देखिए, उत्तर के विशाल मैदान का क्षेत्रफल है सात लाख वर्ग किलोमीटर, आठ लाख वर्ग किलोमीटर, नौ लाख या फिर दस लाख वर्ग किलोमीटर। उत्तर हो जाएगा ए, सात लाख वर्ग किलोमीटर जो है उत्तर के विशाल मैदान का क्षेत्रफल है। व्याख्या में देख लीजिए, औसत ऊंचाई की हम बात करें तो 200 मीटर और ढाल प्रवणता की हम बात करें तो 13 से 20 सेंटीमीटर प्रति वर्ग किलोमीटर। अगला सवाल देखिए, भारत के विशाल मैदान के अंतर्गत आने वाले राज्य हैं। जो भारत का विशाल मैदान है उसके अंतर्गत कौन कौन से राज्य हैं जो इंक्लूड है, आते हैं? पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, असम या फिर ये सभी राज्य। तो यहाँ पर अपना उत्तर हो जाएगा द, ये सभी के सभी जो हैं भारत के उत्तर में, उत्तर का जो विशाल मैदान है भारत का, उसके अंतर्गत आते हैं। अगला देखिए, उत्तर के विशाल मैदान के कितने भौतिक विभाग हैं या किए गए हैं? तीन, चार, पाँच, दो।
उत्तर हो जाएगा दो भौतिक विभाग हैं, कौन कौन से हैं वो देख लीजिए आप। पहला पश्चिम का मैदान और दूसरा पूर्वी मैदान विस्तार। तो पश्चिम के मैदान को सिंधु मैदान, सतल, सतलज मैदान भी कहते हैं। लंबाई की बात करें 640 किलोमीटर, चौड़ाई 300 किलोमीटर और ऊंचाई 200 से 250 मीटर के अंतर्गत आती है। अगला सवाल है अपना, दक्कन के पठार के विस्तार को कर्नाटक में कहते हैं। मैसूर का पठार, काठियावाड़ पठार, मराठा मराठवाड़ा पठार या फिर मालवा पठार। तो बताइए दक्कन के पठार के जो विस्तार है उसका, उसको कर्नाटक में क्या कहते हैं? उत्तर हो जाएगा ए, मैसूर पठार। अब विस्तार देख लीजिए आप, ये व्याख्या देख लीजिए आप। दक्कन पठार विस्तार को गुजरात में काठियावाड़ पठार कहा जाता है। अब किसको क्या कहा जाता है? तो दक्कन का जो पठार है उसका विस्तार को महाराष्ट्र में मराठवाड़ा पठार, तेलंगाना में तेलंगाना पठार, एमपी व राजस्थान में मालवा पठार और अकेले राजस्थान में हाड़ौती पठार। अगला देखिए, किस पर्वतमाला को अरब सागर की बेटी कहते हैं? विंध्याचल पर्वतमाला, अरावली पर्वतमाला, सतपुड़ा या इनमें से कोई नहीं? उत्तर हो जाएगा ब, अरावली पर्वतमाला को अरब सागर की बेटी है जो कहा जाता है। इस पर्वतमाला से जुड़े हुए जो फैक्ट हैं और जहाँ से सवाल पूछे गए हैं कई बार वो देख लीजिए। इसकी लंबाई जो है छह सौ बानवे किलोमीटर है। इसका निर्माण पैंसठ करोड़ वर्ष पूर्व माना जाता है। प्री कैम्ब्रियन युग या धारवाड़ युग में इसका जो विस्तार है गुजरात, राजस्थान और दिल्ली में है, तो ये भी आप ध्यान में रखिएगा। अगला सवाल है, अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है? गुरु शिखर, शेर, दिलवाड़ा, जरगा। तो कौन सी है? कई बार पूछा गया, उत्तर हो जाएगा ए, गुरु शिखर है। ऊंचाई की बात करें 1722 मीटर ऊंची है और यह मध्य भारत की सबसे ऊंची चोटी है। पूछ लिया जाए मध्य भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो यही है गुरु शिखर 1722 मीटर। वहीं आगे और देख लीजिए आप, यह पर्वतमाला भारत में अरब सागर से आने वाले मानसून के समानांतर चलती है, ठीक है, अरावली वाली, और इसलिए इस पर्वतमाला के पश्चिम भाग में वर्षा है जो कम होती है।
अगला सवाल है अपना, सतपुड़ा पर्वत की लंबाई है 980 किलोमीटर, 900 किलोमीटर, 800 किलोमीटर या फिर 500 किलोमीटर। उत्तर हो जाएगा 900 किलोमीटर है जो लंबाई है सतपुड़ा पर्वत की। व्याख्या में आप देख लीजिए थोड़ा इसके बारे में। इसकी जो औसत ऊंचाई है वो सात सौ बासठ मीटर है। यह बेसाल्ट व ग्रेनाइट चट्टानों से निर्मित है। सतपुड़ा एक ब्लॉक पर्वत है जो तीन भागों से विभाजित है। इस पर्वत का विस्तार है महादेव, मैकाल व राजमहल पहाड़ियों के रूप में मिलता है। वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दें, शेयर भी कर दें आप। सतपुड़ा की सर्वोच्च चोटी है धूपगढ़, महादेव पहाड़ी पर पंचमढ़ी, अमरकंटक। उत्तर हो जाएगा ए। क्या हो जाएगा? ए। अगला देखिए, सतपुड़ा पर्वत की दूसरी बड़ी चोटी है महादेव पहाड़ी पर पंचमढ़ी, अमरकंटक या सभी। उत्तर हो जाएगा दूसरी है अमरकंटक, यहाँ पर सविकल्प सही होगा। इसकी औसत, इसकी जो ऊंचाई है वो एक हज़ार छियासठ मीटर है। यह मैकाल श्रेणी का सर्वोच्च शिखर है। यह नर्मदा व सोम नदी का उद्गम स्थल भी कहलाता है। अगला अपना सवाल है, भारत के उत्तरी विशाल मैदान से संबंधित भौगोलिक शब्दावली है। भंवर प्रदेश, तराई प्रदेश, दोआब, खादर व बांगर, सभी। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पर अपना द, सभी। अगला सवाल है अपना, कंकड़ युक्त वह क्षेत्र जहाँ छोटी छोटी नदियाँ विलुप्त हो जाती है कहलाता है। भंवर, तराई, दोआब, खादर। तो उत्तर हो जाएगा ए, भांवर कहलाता है। और यह प्रदेश शिवालिक के गिरिपद क्षेत्र में सिंधु से तीस्ता नदी तक आठ से सोलह किलोमीटर तक फैला है। इसका विस्तार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक देखने को मिलता है। अगला सवाल है, वह भाग जहां भांवर प्रदेश की लुप्त नदियां फिर से भूतल पर प्रकट होती है कहलाता है। भांवर, तराई, जलोढ़, सभी।
तो क्या उत्तर हो जाएगा? वह तराई कहलाता है जहाँ पर वापस प्रकट होती है। देखिए, तराई प्रदेश को मच्छर पट्टी कहा जाता है। इस प्रदेश में हाथी घास व कास घास पाई जाती है और यह दलदली क्षेत्र है जो 15 से 30 किलोमीटर <coughs> माफ़ कीजिएगा 15 से 30 किलोमीटर चौड़ा है। अगला सवाल देखिए, नदियों समूह में मिलने से पूर्व जिस स्थलाकृति का निर्माण करती है वह कहलाती है तराई, दोआब, डेल्टा, खादर। उत्तर हो जाएगा से डेल्टा। और डेल्टा का जो ऊपरी भाग है वो चर, डेल्टा का निचला भाग बिल, गंगा व ब्रह्मपुत्र द्वारा निर्मित डेल्टा सुंदरवन डेल्टा है। ये सवाल है जो कई बार पूछा गया है। अगला देखिए, दो नदियों के बीच का क्षेत्र कहलाता है बांगर, खादर, भांवर या दोआब। तो ये सवाल आया हुआ है, कई बार पूछा गया, आपको विदित होगा। तो दो नदियों के बीच का क्षेत्र क्या कहलाता है? द दोआब कहलाता है। सतलज व व्यास नदियों के बीच का क्षेत्र बिस्त या दोआब कहलाता है। ठीक है, व्यास व रावी नदी के जो बीच का क्षेत्र है वो कहलाता है बारी दोआब। रावी व चिनाब का रचना दोआब। चिनाब व झेलम के इन नदियों के बीच का जो क्षेत्र वो कहलाता है चाज दोआब। और चिनाब, झेलम, सिंधु, सिंध सागर। अगला सवाल देखिए, नदियों द्वारा निर्मित वे मैदान जहां नदियों के बाढ़ का पानी नहीं पहुंच पाता कहलाते हैं खादर, बांगर, दोआब, चर। उत्तर हो जाएगा ब। बांगर में चूना के निक्षेप को कंकड़ कहते हैं और बांगर प्रदेश का सर्वाधिक विस्तार है जो यूपी में देखने को मिलता है। अगला सवाल देखिए, मैदान के वे निचले भाग जहां बाढ़ का पानी पहुंचता है और नवीन जलोढ़ मृदा का जमाव होता है कहलाता है खादर, बांगर, चर, बिल। तो उत्तर हो जाएगा ए खादर। और इनका सर्वाधिक जो विस्तार है वो बिहार, बंगाल में है। अगला देखिए, उत्तर के विशाल मैदान के प्रादेशिक वर्गीकरण में सम्मिलित है राजस्थान का मैदान, पंजाब हरियाणा मैदान, गंगा व ब्रह्मपुत्र मैदान, सभी।
तो बताइए उत्तर के विशाल मैदान के प्रादेशिक वर्गीकरण में सम्मिलित है? उत्तर हो जाएगा द, ये सभी के सभी क्षेत्र। अगला सवाल देखिए, राजस्थान के मैदान की लंबाई है 640 किलोमीटर, 630, 610 या फिर 500 किलोमीटर। तो उत्तर हो जाएगा ए। राजस्थान के मैदान की लंबाई कितनी है? 640 किलोमीटर। क्षेत्रफल 1.75 लाख वर्ग किलोमीटर। और यहाँ टेथिस सागर था, यहाँ सरस्वती के अवशेष है जो मिले हैं सरस्वती नदी के। अगला सवाल है, पंजाब का मैदान किन नदियों से बना है? सतलज, ब्यास, रावी, चिनाब, झेलम या सभी? उत्तर हो जाएगा द, सभी। तो पंजाब का जो मैदान है वो सतलज, ब्यास, रावी, चिनाब और झेलम इन सभी नदियों द्वारा निर्मित है, इन सभी नदियों से बना है। और इन पांचों नदियों द्वारा बने गड्ढों को स्थानीय भाषा में चो कहते हैं। क्या कहते हैं? चो। अगला है, ब्रह्मपुत्र मैदान का अन्य नाम है बंगाल का मैदान, असम का मैदान, दोनों, केवल ब। उत्तर हो जाएगा अपना द, यहाँ पर केवल ब यानी कि असम का मैदान। व्याख्या देख लीजिए आप इसकी। इस मैदान का जो संपूर्ण भाग है वो असम में है। सुंदरवन डेल्टा की लंबाई की बात करें 800 किलोमीटर, चौड़ाई की बात करें 60 से 90 किलोमीटर। पूछा जा सकता है सुंदरवन डेल्टा की लंबाई तो 800 किलोमीटर, चौड़ाई की बात करें 60 से 90। सुंदरवन डेल्टा का क्षेत्रफल की बात करें हम तो छप्पन हज़ार वर्ग किलोमीटर। ब्रह्मपुत्र मैदान के दक्षिण में गारो, खासी व जयंती पहाड़ियाँ देखने को मिलती है। अगला सवाल है अपना, भारत का प्रायद्वीपीय पठार प्रदेश का आकार है गोलाकार, त्रिभुजाकार, आयताकार या फिर वक्राकार। उत्तर हो जाएगा ब, त्रिभुजाकार। व्याख्या देखिए इसकी आप। यह प्रदेश गोंडवाना भूमि का भाग है। ठीक है, भारत का प्रायद्वीपीय पठार जो है वो किसका भाग है? गोंडवाना भूमि का भाग है। और इस प्रदेश का जो आधार उत्तर में, शीर्ष दक्षिण की ओर है। यह भारत का सबसे प्राचीन व सबसे बड़ा भौतिक प्रदेश है। यह राजस्थान के चित्तौड़ से कन्याकुमारी, गुजरात से पश्चिम बंगाल तक 16 लाख वर्ग किलोमीटर में है और इसकी औसत ऊंचाई है 450 से 750 मीटर।
अगला सवाल देखिए, वह पठार जो सर्वाधिक अवनालिका अपरदन से प्रभावित है, मालवा पठार, छोटा नागपुर पठार, लावा पठार या फिर मैसूर का पठार। क्या उत्तर हो जाएगा? ए, मालवा का पठार जो है वो सर्वाधिक अवनालिका अपरदन से प्रभावित है। व्याख्या देख लीजिए इसकी। यह पठार बेसाल्ट व ग्रेनाइट चट्टानों से बना हुआ है और इस पठार की जो ढाल है वो उत्तर से पूर्व की ओर है। इस पठार का सर्वाधिक इस पठार पर सर्वाधिक अवनालिका जो अपरदन है वो चंबल नदी से होता है। अगला सवाल है अपना, वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए आप। छोटा नागपुर पठार की औसत ऊंचाई है, छोटा नागपुर जो पठार है इसकी औसत ऊंचाई कितनी है? 750 मीटर, 300 मीटर, 600 या फिर 900। तो क्या उत्तर हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा यहाँ पर ए, 750 मीटर। व्याख्या देख लीजिए आप। इसका जो विस्तार है बिहार व झारखंड में है। किसका? छोटा नागपुर पठार का बिहार व झारखंड में है। और यह पठार भारत के खनिजों का अजायबघर कहलाता है। पूछ लिया जाए वो कौन सा पठार है जो भारत के खनिजों का अजायबघर कहलाता है, तो छोटा नागपुर का पठार। लावा का जो पठार है महाराष्ट्र व गुजरात में है। अगला सवाल देखिए, इनमें से सबसे प्राचीन पठार है मैसूर या कर्नाटक पठार, मालवा पठार, छोटा नागपुर पठार या लावा का पठार। तो कौन सा सबसे प्राचीन? उत्तर हो जाएगा ए, मैसूर कर्नाटक पठार। व्याख्या देखिए आप, इस पठार की चट्टानें बहुत कठोर व प्राचीन है। इस पठार की जो प्रमुख नदी है वो कावेरी है और इस पठार की दक्षिणी सीमा नीलगिरी पहाड़ियाँ है। ठीक है, आगे देखिए अगला सवाल, एशिया व भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है जोग जलप्रपात, गरसोपा या जिरसप्पा प्रपात, महात्मा गांधी प्रपात या सभी। उत्तर हो जाएगा यहाँ पर द, सभी। अब आप बोलोगे ये सभी कैसे, तो नीचे व्याख्या में देख लीजिए, ये एक ही जलप्रपात के नाम है सारे के सारे। ठीक है, और इसकी ऊंचाई 255 मीटर है और यह कर्नाटक की श्रावस्ती नदी पर है।
अगला देखिए, शिव समुद्रम जलप्रपात कर्नाटक में है, किस नदी पर स्थित है? श्रावस्ती, कावेरी, गंगा या फिर चंबल? तो किस नदी पर है? कावेरी पर है ये, ठीक है। और इसकी औसत ऊंचाई 100 मीटर है। शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर है? कावेरी पर है, औसत ऊंचाई 100 मीटर है। अगला सवाल देखिए, पश्चिमी घाट कितने क्षेत्र में विस्तृत है? 1000 किलोमीटर में, 1600 में, 1500 या फिर 1100 किलोमीटर में? उत्तर हो जाएगा 1600 किलोमीटर में विस्तृत है, ठीक है। और व्याख्या में देखिए, इसकी चौड़ाई की हम बात करें तो 50 से 80 किलोमीटर है। औसत ऊंचाई की बात करें तो 1066 मीटर है। और इसमें चार दर्रे हैं। पश्चिमी घाट में कितने दर्रे हैं? चार दर्रे हैं। कौन कौन से? बालाघाट, भोरघाट, पालघाट और सिनकोट, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अब आपको मिलान करना है। एक तरफ तो दर्रा है और दूसरी तरफ है मार्ग या जहाँ से जो जुड़ाव होता है। तो सभी यहाँ पर सुमेलित है पहले से ही। बालाघाट जो दर्रा है, बालाघाट दर्रा मुंबई से नासिक जोड़ता है। बोरघाट मुंबई से पुणे, पालघाट कोची से कोयम्बटूर और सिनकोट त्रिवेंद्रम से मदुरई। और नीलगिरी जो पहाड़ियाँ हैं तमिलनाडु में, पूर्वी घाट व पश्चिमी घाट को जोड़ती है। यहाँ प्रति हेक्टेयर चाय सर्वाधिक होती है और यहाँ सर्वाधिक टोडा जनजाति निवास जो करती है। अगला सवाल है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है? अन्नाईमुड़ी, दोदाबेटा, कार्डोमम या केटू? दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी। उत्तर हो जाएगा ए, अन्नाईमुड़ी, और इसकी ऊंचाई है छब्बीस सौ पचानवे मीटर। अगला सवाल है, नीलगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी है। नीलगिरी पहाड़ियों की, तो नीलगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुड़ी, दोदाबेटा, कार्डोमम या केटू। तो कौन सी हो जाएगी? ब, दोदा बेटा। और यह दक्षिण भारत की दूसरी ऊंची चोटी है, इसकी ऊंचाई छब्बीस सौ तेईस मीटर है। अगला सवाल देखिए, पश्चिमी घाट व पूर्वी घाट कौन सी पहाड़ियों में मिलते हैं? ग्रहजात पहाड़ियाँ, नीलगिरी पहाड़ियाँ, अन्नामुड़ाई पहाड़ियाँ या फिर कार्डोमम पहाड़ियाँ?
क्या उत्तर हो जाएगा? ब, नीलगिरी पहाड़ियाँ। व्याख्या देख लीजिए आप थोड़ी सी। पूर्वी घाट पश्चिमी घाट की तुलना में कम ऊंचा व खंडित है। पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी महेंद्रगिरी है जो 1501 मीटर है और उड़ीसा में है। पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो वो अन्नामुड़ाई है जो छब्बीस पचानवे मीटर है। अगला सवाल है, पूर्वी घाट से संबंधित पर्वत श्रेणियां हैं पालकोंडा व नलकुंडा आंध्र प्रदेश, नल्लामलाई आंध्र प्रदेश, शिवराम व जावदी तमिलनाडु, सभी। तो क्या उत्तर हो जाएगा? द. ये सभी की सभी है जो पूर्वी घाट से रिलेटेड है। व्याख्या देखिए, मलकानगिरी पहाड़ियाँ इसी भाग में है जो बंगाल में स्थित है। तमिलनाडु का हिल स्टेशन कोडई कनाल है जो पालनी पर्वत श्रेणी में स्थित है। अगला सवाल है, कौन सा पठार वर्तमान में नक्सलवाद की समस्या से ग्रसित है? दंडकारण्य पठार, पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट या फिर तेलंगाना पठार? उत्तर हो जाएगा ए, दंडकारण्य पठार, और यह मुख्यतः छत्तीसगढ़ में फैला हुआ है। अगला देखिए, ग्रहजात की पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु। तो ग्रहजात की पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? उत्तर हो जाएगा ब, उड़ीसा में स्थित है। और यहाँ की सबसे ऊंची चोटी मलेगिरी है, ग्यारह सौ पचासी मीटर है। अगला सवाल है कि तेलंगाना पठार किस नदी के द्वारा दो भागों में विभक्त होता है? गंगा, कावेरी, गोदावरी या फिर चंबल? क्या उत्तर हो जाएगा? स, गोदावरी के द्वारा दो भागों में विभक्त होता है। कौन सा पठार? तेलंगाना पठार। और इस पठार के साथ ही रॉयल सीमा पठार भी आंध्र प्रदेश में है। कौन सा पठार प्रायद्वीपीय भारत का उत्तरी पूर्वी विस्तार कहलाता है? मेघालय का पठार, तेलंगाना पठार, दंडकारण्य पठार या इनमें से कोई नहीं? उत्तर हो जाएगा मेघालय का पठार। व्याख्या देख लीजिए इसकी। यह छोटा नागपुर पठार का आंशिक भाग है और मेघालय इसी पर बसा हुआ है। इसी पठार के विस्तार को मेघालय में शिलोंग का पठार भी कहते हैं तथा असम में कार्बिर कार्बिर एगलोंग पठार भी या उत्तरी कचार पहाड़ियाँ भी कहते हैं इसको।
अगला सवाल है, नर्मदा नदी के नीचे वाला पठारी प्रदेश समग्र रूप से कहलाता है। मेघालय पठार, दक्कन पठार, तेलंगाना पठार या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर हो जाएगा ब, दक्कन का पठार। तो ये थे आज के इस वीडियो के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट सवाल। लाइक नहीं किया अभी तक भी तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, और पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। आप वीडियो देखते होंगे और सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आपके पास नोटिफिकेशन नहीं आता होगा, होम पेज वैसे ही दिखता होगा आपको। तो सब्सक्राइब करके घंटे वाले निशान को दबाकर ऑल पे क्लिक कर लेना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मिलते हैं।